Namaskar doston, NK furniture में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए CUMI company की शानदार hand cutter machine और साथ ही साथ हम इस cutter machine के थल भी लगाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं।
तो फाइनली दोस्तों हमारे पास आ चुकी है CUMI company की hand cutter machine. और दोस्तों इस मशीन का मॉडल नंबर है CPTC 110 1150, जो कि एक प्रोफेशनल टूल्स है और कंपनी हमें इस मशीन की छः मंथ की वारंटी भी देती है। और अब हम इस बॉक्स को खोल कर देखते हैं कंपनी ने हमें इसके साथ क्या-क्या भेजा है।
देते हैं और इसमें से निकालने वाले हैं cutter machine को। और दोस्तों इसके साथ हमें एक मैनुअल बुक भी मिलती है जिसको अपन पढ़ के और इसमें cutter machine को यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ हमें एक वारंटी कार्ड भी मिलता है, तो ये किताब हमको संभाल कर रखनी चाहिए।
दोस्तों हम इस मशीन के आरपीएम की बात करें तो ये हमें 12000 आरपीएम में मिल जाती है, यानी कि एक मिनट के अंदर ये 12000 चक्कर कंप्लीट कर लेती है। और इसके बाट की बात करें तो ये हमें 1150 वाट की मिलती है। काफ़ी हैवी ड्यूटी मशीन है, इससे हम टाइल, मार्बल, लकड़ी, प्लाईवुड कुछ भी कटिंग कर सकते हैं।
दोस्तों इस मशीन की मेरे को ख़ास बात ये भी लगी कि यहाँ पे अपन जब इसको टाइट करते हैं तो ये पूरा लोहे का है। कई मशीन के अंदर ये प्लास्टिक का आता है तो वो बहुत जल्दी टूट भी जाता है।
दोस्तों इस मशीन के साथ हमें एक सेट कार्बन का मिल जाता है, दो चाबी मिल जाती हैं जिससे अपन ब्लेड टाइट करते हैं। और दोस्तों जब हम मार्बल या टाइल कटिंग करते हैं तो हमें ये पूरा पानी का सिस्टम मिल जाता है। और इसके साथ हमें लगभग दो मीटर का वायर मिल जाता है जो कि हाई क्वालिटी का है। अगर दोस्तों आप इस मशीन को ख़रीदना चाहते हैं तो हमने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से जाकर ख़रीद सकते हैं। तो अब हम इसके नीचे की plate को लगा लेते हैं। तो थल बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी हमको सिक्स एम एम प्लाई की। तो हमने इस प्लाई के दोनों तरफ लेमिनेट पेस्ट कर दिया है। इसकी साइज़ की बात करें तो नौ इंची बाई बारह इंची का हमारे पास पीस है। और दोनों तरफ लेमिनेट लगाने से क्या होगा दोस्तों, ये अपना प्लाई का पीस सीधा रहता है। और अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें चार होल निकाल लेते हैं वन एट के बिट से, जिसमें हम लगाने वाले हैं स्क्रू। और आप चाहो तो इसके अंदर डेढ़ सौ वाले बिट से होल निकाल कर इसके अंदर नट बोल्ट भी लगा सकते हैं। अब दोस्तों हमारे पास उन्नीस छः का स्क्रू है एस एस का, जिसकी मदद से हम इस plate में चूड़ियाँ बना लेते हैं। चूड़ी बनाने से क्या होगा, अपनी जो plate है इसके अंदर ये टाइट हो जाएगी। तो इसी तरीके से हम चारों होल के चूड़ी बना लेते हैं। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जहाँ पर अपने cutter machine के ब्लेड लगता है उस plate को खोल कर रख देते हैं। और उसके बाद हम इस मशीन को इस थल के ऊपर रख लेंगे और साइड में से फ़िलहाल के लिए हम छोड़ने वाले हैं सवा इंची। और उसके बाद हम किसी नुकीली चीज़ से इन चारों खड्डों के पंच कर देते हैं ताकि अपने चारों निशान आ जाएं। तो कुछ इस तरीके से हमने ये कर लिए हैं। अब इस मशीन को हटा देते हैं और उसके बाद हमारे जो निशान आए हैं इसमें हम क्या करने वाले हैं, वन एट के बिट से इन चारों खड्डों को हॉल निकाल देते हैं। तो ये लगभग हमारे चारों हॉल निकल चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इस प्लेट को पलट लेंगे और उसके बाद हम तीन सूत वाले बिट से इन हॉल के गुर्जस कर देते हैं। इससे होगा ये, जो अपना स्क्रू लगने वाला है वो इसका मत्था इसके अंदर लेवल आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हमने चारों खड्डों के गुर्जस कर लिया है। उसके बाद हम इस प्लेट को इस मशीन के ऊपर रख कर और वापस से पेच टाइट कर देते हैं। तो इसी तरीके से हम चारों इस पेच को टाइट कर लेंगे और इसको हमको पेचकस से ही टाइट करना चाहिए, क्योंकि अगर ड्रिल मशीन से टाइट करते हैं तो अगर ज़्यादा सा भी टाइट हो गया तो ये चूड़ी इसकी ख़राब हो जाएगी, तो ये प्लेट अपनी ख़राब हो सकती है। तो फाइनली दोस्तों हमारी ये प्लेट लगकर तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमें CUMI कंपनी ने दो रिंच पाने दिए थे, इसकी मदद से इस बोल्ट को हम खोल लेते हैं और उसके बाद हम इसके अंदर लगाने वाले हैं CUMI कंपनी का sand master super slim wood cutter blade. तो हम क्या करेंगे, इस पैकेट में से इसको खोल लेते हैं और उसके बाद हम इसको सीधा रख कर इस मशीन के अंदर फिट कर देते हैं। दोस्तों अगर आप CUMI कंपनी का sand master super slim wood cutter blade खरीदना चाहते हैं तो ये आपको मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है। अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहाँ से जाकर ख़रीद सकते हैं। तो इस ब्लेड को हमने अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है। उसके बाद हम इस प्लेट को भी टाइट कर लेते हैं। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, इस cutter machine को चालू कर देते हैं और इस प्लेट के अंदर से इस कटर ब्लेड को बाहर की तरफ निकाल देते हैं और उसके बाद हम इस प्लेट को और कटर ब्लेड को सही गुनिया में चेक कर लेते हैं। और उसके बाद हमारे पास एक इंची की स्केल पट्टी है, तो हम क्या करने वाले हैं, इस कटर ब्लेड को सही इस जगह पे सेट करके और वापस से हम इस स्केल पट्टी को टच कर देंगे कटर ब्लेड से और उसके बाद हम इस प्लेट के ऊपर पेन से निशान कर लेते हैं। जो भी एक्स्ट्रा माल बचता है इसको हम रंधे की मदद से रंधा लगाकर इसको अच्छी तरीके से सीधा कर लेते हैं। लगभग दोस्तों हमने इस प्लेट के रंधा लगा लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, कटर ब्लेड के स्केल पट्टी को टच कर देंगे और वापस से हम इसको रेजमाल की मदद से इस धार को सीधा घिस लेते हैं, क्योंकि इसमें हल्की हल्की कोई गांठ रह जाती है तो रेजमाल की मदद से एकदम ये सीधी हो जाती है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, एक पीस को कटिंग करके देखेंगे। तो जैसे कि हमने इसकी कटिंग कर ली है और हम क्या करेंगे, जहाँ पे अपन ने गुनिया पकड़ रखी थी वहाँ से पेन से निशान पकड़ के और इसको इंची टेप से चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये लगभग हमारी परफेक्ट एक इंची काट रही है और देखिए कटिंग होने के बाद एकदम फिनिशिंग से भी कटी है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, इस थल के नीचे गेज पट्टी लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले इस मशीन में से इस प्लेट को खोल देते हैं और उसके बाद हम डेढ़ डेढ़ इंची पर निशान कर लेंगे। तो जहाँ पे अपना पॉइंट बनता है उस जगह पे दो सूत वाले बिट से होल कर लेते हैं और अपने रूटर मशीन को सेट करके इसके दोनों साइड नाली निकाल देते हैं।
लगभग दोस्तों हमारी ये दोनों तरफ की नाली बनकर तैयार हो चुकी है और अब हमको ज़रूरत पड़ेगी एक पट्टी की। तो जैसे कि हमारे पास सवा इंची बाई ये आधा इंची की पट्टी है और ये दोनों धार एकदम सीधी भी है, तो ये आपको ऐसी पट्टी सीधी तैयार कर लेनी है। उसके बाद इसको हम प्लेट को यहाँ पर रख कर और जो अपन ने नाली बनाई थी इसके अंदर पेन से निशान कर लेते हैं, तो जहाँ पे अपना नट बोल्ट लगना है तो ये हमने दोनों निशान कर लिए हैं और इसका सही सेंटर पे निशान और कर लेते हैं। तो ये दोनों निशान हमने इसके भी कर लिए हैं। और अब हम क्या करने वाले हैं, सोलह एम एम वाले बिट से इसके अंदर हल्का सा खड्डा कर देते हैं, जहाँ आपके अपना नट बोल्ट का जो ढेबरी टाइप का आता है वो इसके अंदर धंस जाए। तो इसी तरीके से हमने दोनों साइड के ये गुर्जस कर लिया है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, दो सूत वाले बिट से इसके अंदर दो हॉल और निकाल लेते हैं और जो हम इसके अंदर नट बोल्ट लगाने वाले हैं वो ढाई सूत का है और ये हमारा खड्डा दो सूत का है। तो इसके अंदर क्या है, आधा सूत ही हॉल कम है तो इसके अंदर उस नट बोल्ट से इसके अंदर चूड़ी बन जाएंगी। तो जैसे कि हमारे पास ये अभी बोल्ट है तो इसको अंदर हल्की सा थोड़ी सी ठोक देंगे और ठोकने के बाद इसको चाबी की मदद से इसके अंदर अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। तो देखिए ये टाइट करने के बाद इसमें अच्छी तरीके से चूड़ी बन जाती है। जैसे कि दोस्तों हमारा ये भी बुल्ट बाहर है तो हम क्या करने वाले हैं, इसको पकड़ से टाइट कर देते हैं ताकि जो अपनी लकड़ी और ढेबरी एक लेवल आ जाए। तो कुछ इस तरीके से हमने दोनों नट बोल्ट को टाइट कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, इस प्लेट को इसके ऊपर रख देते हैं और एक एक वाइसर डाल देंगे। और जो अपना बोल्ट बड़ा है तो इसको हम ग्राइंडर मशीन की मदद से कटिंग कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने दोनों बोल्ट को कटिंग कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, वापस से इस cutter machine के ऊपर इस थल को फिटिंग कर देते हैं। तो हम इसके चारों पेज को टाइट कर लेते हैं अच्छी तरीके से। लगभग दोस्तों हमारी ये प्लेट बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमने गेज पट्टी बनाई थी तो इसके अंदर इसको डाल देते हैं और पीछे की तरफ से दो ढेबरी टाइट कर लेते हैं और जितने इंची की अपन को पट्टी चाहिए उस जगह पे इसको सेट करके और इसको वापस से टाइट कर देंगे तो अपन बड़े ही आसानी से इनसे पट्टियां कटिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर बारह एम एम प्लाई को फंसा देते हैं और इसकी ढेबरी को टाइट कर लेंगे। तो इसी के हम आधा इंची की लगभग चार पाँच पट्टियों को कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए इससे हम बड़ी आसानी से कटिंग कर सकते हैं और आप भी इसी तरीके से अपने cutter machine की थल लगा सकते हैं। और दोस्तों CUMI कंपनी ग्राइंडर डिस्क भी बनाती है जिसका नाम है sand master premium wood sanding disc और ये भी आपको हार्डवेयर की दुकान पे बड़ी आसानी से मिल जाता है और इसमें भी बड़ा हाई क्वालिटी का मटेरियल यूज़ किया है, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। तो हम फिलहाल के लिए इसको ग्राइंडर मशीन में टाइट कर लेते हैं और देखिए टाइट करने के बाद इस पेपर की खास बात यह है कि इसमें बिल्कुल भी बबल नहीं आते हैं। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसका जो अपना cutter machine की थल है इसी पेपर से हम इसको राउंड कर लेते हैं ताकि जब अपन इसको रखेंगे तो ये अपना कॉर्नर टूटने का चांस नहीं रहेगा। तो इसी तरीके से हमने इसका कॉर्नर राउंड कर लिया है।
अब दोस्तों जो हमने चीपें काट रखी थी पाँच छः, तो इसको देखिए, इसको हम गुनिया से एक लेवल पकड़ते हैं तो देखिए एक बराबर से निकली है। और दोस्तों देखिए इसके जो हमने CUMI company का sand master cutter blade use किया था तो देखिए इसमें बिल्कुल माइका के अंदर केपची नहीं आई है।
तो फाइनली दोस्तों हमारी cutter machine के थल लगकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी क्या राय इस वीडियो के बारे में आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।